अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप राउंड पिलो कवर घर पे बहुत ही आसानी और सिंपल मेथड से रेडी कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि किस तरीके से आप किसी भी राउंड पिलो से किस तरीके से मेजरमेंट लेकर इसके कवर की कटिंग कर सकते हैं और साथ ही साथ मैं आपको ये बहुत ही स्टाइलिश सी डोरियां भी बनाना सिखाऊंगी। तो बहुत ही आसान मेथड से इस वीडियो में मैं आपको दोनों तरीके बताने वाली हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। अगर मेरे चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो रेड बटन पे क्लिक करके कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अब आप मुझे फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने स्मॉल साइज में जो राउंड पिलो होता है वो ले लिया है। दोनों के एक साथ कट करने हैं मैंने, तो इस तरीके से किस तरीके से दोनों के एक साथ कट करूंगी वो भी मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हम लोगों ने पिलो से मेजरमेंट लेनी है। यहाँ इस तरीके से राउंड में आपने घुमाते हुए आपने चौड़ाई की मेजरमेंट लेनी है। जितनी भी आपकी पिलो की चौड़ाई होगी उससे आपने 2 इंच ज्यादा ले लेना है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से जब आप मेजरमेंट लेंगे, देखिए मेरी 19 इंच पे ये रेडी है तो मैं तकरीबन 21 इंच पे लूंगी इसकी चौड़ाई। और लंबाई की मेजरमेंट आपने कुछ इस तरीके से लेनी है, बिल्कुल दरमियान से एक साइड से लेते हुए दूसरे साइड की भी बिल्कुल मिड तक इस तरीके से मेजरमेंट काउंट कर लेनी है। जितनी भी आपकी चौड़ाई लंबाई की मेजरमेंट होगी उससे आपने 3 इंच ज्यादा लेनी है। साइडों पे दोनों साइड पे नेफा बनेगा डोरियों के लिए, इसलिए हम 3 इंच ज्यादा लेते हैं। तो मेरी 20 इंच लंबाई थी तो मैं 23 इंच लूंगी। यहाँ पे देखिए लंबाई जो थी 23 इंच में ले रही हूँ यहाँ पे, और देख सकते हैं इस तरीके से आपने लंबाई की मेजरमेंट ले लेनी है। लंबाई वाली साइड से लंबाई उतार लेनी है और चौड़ाई की मेजरमेंट यहाँ पे देख सकते हैं 21 इंच ले रही हूँ। मेरी 19 इंच तैयार थी, मैंने 2 इंच ज्यादा ली है चौड़ाई भी। आपने ख्याल रखना है जितनी भी आपकी चौड़ाई होगी पिलो की उससे आपने 2 इंच ज्यादा लेना है, जितनी भी आपकी पिलो की लंबाई होगी उससे आपने 3 इंच ज्यादा लेना है। दोनों पीसेस को देखें इस तरीके से मैंने कट कर लिया है इसी सेम मेजरमेंट के साथ। और आपके भी अगर 2 पिलो हैं तो दोनों के एक साथ ही कट करें। उसके बाद इस तरीके से लंबाई वाली साइड से डबल करना है और यहाँ पे आपने स्ट्रेट सिलाई लगानी है। तो चलिए मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। सिलाई लगाते हुए यहाँ पे आपने स्टार्टिंग से थोड़ा सा छोड़ना है क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने नेफा बनाना है तो उसके लिए हमने थोड़ी सी जगह छोड़नी है डोरी डालने के लिए। और उसके बाद स्ट्रेट सिलाई लगा लेनी है। और आखिर में भी हमने थोड़ा सा सिलाई को छोड़ते हुए यहाँ पे देखें कपड़े को फिर सिलाई स्टॉप करनी है। यहाँ भी देखें इस तरीके से। उसके बाद यहाँ से ये जो हमने छोड़ा था थोड़ा सा उसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे दोनों साइड से। और यहाँ पे हम लोग दोनों साइड पे हमने नेफा बनाना है तो उसके लिए हम जगह रख लेंगे यहाँ पे डोरी डालने के लिए।
उसके बाद हमने दूसरी साइड पे भी सेम इसी तरीके से डबल फोल्ड करना है और इसको भी सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद हमने ये जो 1.5-1.5 इंच का मार्जिन रखा था उसके मुताबिक यहाँ पे देखें इस तरीके से नेफा फोल्ड करना है ऊपर से और बिल्कुल राउंड शेप में हम लोगों ने इसका नेफा रेडी कर लेना है डोरी के लिए। राउंड पिलो कवर स्टिच करने के लिए कुछ भी नहीं करना होता, बस आपको मेजरमेंट अच्छे से लेनी आनी चाहिए किसी भी पिलो से। पहली चीज ये है कि अगर आपको मेजरमेंट लेनी आती है तो आप बहुत अच्छे से कटिंग कर पाएंगे उसकी। अगर आपने कटिंग अच्छे से कर ली है तो उसके बाद आपने सेम लंबाई वाली साइड से सिलाई लगानी है और दोनों साइड पे इस तरीके से नेफा रेडी कर लेना है और डोरियां डालने के लिए। That's it. बस अगर आपने मेजरमेंट अच्छे से ली होगी तो आपकी जो पिलो कवर की शेप है वो बहुत जबरदस्त आएगी। अगर आपने मेजरमेंट अच्छे से नहीं ली होगी तो समटाइम टाइट भी हो सकता है, समटाइम लूज भी हो सकता है, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। बस आपने ये ख्याल रखना है कि जितनी भी आपकी पिलो की मेजरमेंट होगी उससे आपने 2 इंच ज्यादा चौड़ाई ले लेनी है और 3 इंच ज्यादा लंबाई ले लेनी है। और नेफा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं कितना फोल्ड कर रही हूँ, 1.5 इंच के अकॉर्डिंग इतना आपने फोल्ड कर लेना है। यहाँ पे देखिए दोनों साइड पे नेफा कर लिया है फोल्ड, लंबाई वाली साइड पे सिलाई भी लग चुकी है। अब हमारा जो कवर है वो परफेक्टली रेडी हो चुका है। इसको सीधा कर लेंगे इस तरीके से। सिलाई को बिल्कुल बीच में करते हुए हम लोग इस तरीके से प्रेस करके इसको सेट कर लेंगे। पिलो कवर तो हमारा परफेक्टली हो चुका है रेडी। सेम इसी तरीके से आपने दूसरा भी रेडी करना है। अब डोरी रेडी कर लेते हैं। डोरी की लंबाई जितनी भी आप रखना चाहते हैं उतनी रख सकते हैं। मैंने यहाँ 22 इंच ली है और तकरीबन चौड़ाई इसकी 2 इंच ली है। तो ये मैंने कोई रेप पट्टी कट नहीं की है, स्ट्रेट पट्टी कट की है। इसको इस तरीके से कर लेंगे। सबसे पहले आपने डबल कर लेना है और उसके बाद आपने क्या करना है, डोरी बनाने की ट्रिक है जो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। फिर दोनों साइड से इस तरीके से फोल्ड करना है और जो किनारे हैं वो अंदर देते हुए बिल्कुल इस तरीके से किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। इस तरह की डोरी अगर आप पिलो कवर्स में डालेंगे तो ये बहुत जल्दी भी बन जाएगी, दूसरा ये कि अच्छी भी बहुत लगेगी। अगर आप कलर कंट्रास्ट में बनाना चाहते हैं तो भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने सेम कलर में इसकी डोरी रेडी की थी, लेकिन जो आगे मैंने ट्रायंगल्स इसकी लगाई थी वो थोड़ी डिफरेंट कलर में लगा ली थी कंट्रास्ट में। तो आप अपनी मर्जी के अकॉर्डिंग, अपनी पसंद के अकॉर्डिंग इस डोरी को रेडी कर सकते हैं। ये देखिए डोरी परफेक्टली हो चुकी है रेडी। अब आगे जो हमने ट्रायंगल्स लगाने हैं वो थोड़े डिफरेंट स्टाइल में इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी, तो वो भी यहाँ पे मैं बता देती हूँ। इस डोरी को स्ट्रेट कर लेंगे आयरन करके।
तो यहाँ पे मैंने पीस ले लिया है, चकोर पीस ले लिया है, दो पीस ले लिए हैं। 4 इंच उसकी चौड़ाई ली है और 4 इंच ही उसकी लंबाई ली है। स्क्वायर पीस आपने कट कर लेना है। उसके बाद इसको उल्टा तह करना है इस तरीके से कुछ, और उस आयरन के साथ इसकी तह बिठा लेनी है। फिर मजीद इस तरीके से दोनों को सेम इसी तरीके से, दोनों को इस तरीके से ऊपर नीचे रखते हुए इक्वली, ये जो दोनों बंद साइड्स हैं उनको एक दूसरे के ऊपर रखते हुए, ये देखिए ये दोनों बंद साइड है इसकी, और ये जो ओपन साइड है इसकी सामने की, यहाँ से हमने इसकी गुलाई में कटिंग कर देनी है। ये देखिए सेम इसी तरीके से दोनों हमने कट कर ली एक डोरी की। अब हमने क्या करना है, इसको सीधा करना है इस तरीके से, और यहाँ पे जो क्रीज लगाई थी उसको कट करके अलग कर लेना है। कपड़ा उल्टा तह करके मैंने ये क्रीजें लगाई थी, ये आपने ख्याल रखना है। अब हमने क्या करना है, इसकी ये जो राउंड शेप है यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा कपड़ा लगाते हुए फिर सिलाई स्टार्ट कीजिएगा, और बिल्कुल एक पैर जितना कपड़ा अंदर देते हुए आपने ये सिलाई सेम राउंड शेप में लगानी है और टेढ़ी मेढ़ी नहीं करनी यहाँ पे सिलाई। अगर आपकी राउंड शेप में सिलाई नहीं आएगी तो आपके ट्रायंगल्स बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे, तो ये आपने ख्याल रखना है। इक्वल कपड़ा अंदर देते हुए फिर आपने लगानी है सिलाई। उसके बाद इसको इस तरीके से सीधी साइड पे कर लेना है फोल्ड। फोल्ड करके उसके बाद अच्छे से इसकी सिलाई को लेना है बैठा। उसके बाद इस डोरी को इस तरीके से अंदर रखेंगे, थोड़ी सी आगे की तरफ बढ़ाते हुए ही रखिएगा ताकि ये स्लिप ना हो अंदर से जब हम इसकी सिलाई लगाएं तो। अब यहाँ पे हमने सिलाई लगानी है इसकी दोनों की, तो चलिए ये लगा के दिखा देती हूँ। स्टार्टिंग में मैंने देखे इस पैर के नीचे कपड़ा रखा है, उसके बाद शुरू में थोड़ा सा इस तरीके से फोल्ड करते हुए सिलाई लगाइएगा ताकि आपके किनारे बिल्कुल भी नजर ना आए सीधी साइड पे। डोरी को थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ाते हुए मैंने रखा है और डबल सिलाई लगानी है आपने यहाँ पे ताकि ये अच्छे से पक्की हो जाए। यहाँ पे देखिए ये जो एक्स्ट्रा डोरी थी उसको कट कर दिया है। अब यहाँ पे देखिए जब हम इसको सीधी करेंगे तो कितनी ये परफेक्ट ट्रायंगल्स बनेंगी और आगे की तरफ बिल्कुल भी धागे नहीं निकलेंगे अगर आप इस तरीके से बनाएंगे। किनारी हमने फोल्ड कर ली थी तो किनारी भी हमारी बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही है। दूसरी भी सेम इसी तरीके से फोल्ड करेंगे, यहाँ पे देखें, और किनारे को हल्का सा इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, डबल सिलाई।
ये जो आगे की तरफ हमने डोरी बढ़ाई थी उसको कट कर देंगे बाद में। और देखिएगा जब हम इसको सीधा करेंगे तो ये बहुत ही ज़बरदस्त ट्रायंगल बनते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट शेप आई है इसकी और अंदर वाली साइड पे भी बहुत ही ज़बरदस्त फिनिशिंग आई है। ये मैंने थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में इस वीडियो में आपको बताया है कि किस तरीके से आप ये ट्रायंगल्स बना सकते हैं। दोनों डोरियों पे सेम इसी तरीके से आपने बना लेने हैं। उसके बाद हम लोगों ने इसको पिलो कवर पे चढ़ाना है, तो चलिए रेडी कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग ये जो डोरियां हैं इस तरीके से पिन में डालते हुए दोनों नेफों में इस तरीके से डाल लेंगे पहले से। उसके बाद हम इसको पिलो के ऊपर चढ़ाएंगे। इस तरीके से किसी भी पिन की मदद से आप इसको गुजारते हुए ये डोरियां दोनों तरफ डाल लेंगे। डोरियां हमने डाल ली हैं। आप पिलो ले लेंगे और उसके अंदर इस तरीके से देखिए हमने 2 इंच इस पिलो की जो मेजरमेंट ली थी उससे थोड़ा सा खुला रखा था, उसकी वजह से इसको चढ़ाना बहुत ही आसान होगा और बहुत ही अच्छी शेप भी आएगी पहनने के बाद। देखिए इस तरीके से हम इसको पहनाएंगे और यहाँ से हम इसको टाइट करते हुए नॉट लगाएंगे। दोनों तरफ से इस तरीके से टाइट करेंगे और बो बना के हम लोग दोनों साइड पे नॉट लगा देंगे। यहाँ पे देखिए बहुत ज्यादा टाइट भी नहीं रहा कवर और बहुत ज्यादा लूज भी नहीं रहा, बहुत ही परफेक्ट सी और इक्वल सी शेप आई है इसकी चारों तरफ। इस तरीके से आप घर पे ही बहुत ही आसानी के साथ खुद भी रेडी कर सकते हैं पिलो कवर्स को। ये देखिए यहाँ पे बो बनाते हुए हम लोग नॉट लगा देंगे और ये बहुत ही खूबसूरत लग रही थी लगने के बाद, बनने के बाद। ये देखिए दोनों साइड पे हमने नॉट लगा दी है। Pillow cover, round pillow cover हमारा हो चुका है रेडी और बनने के बाद ये बहुत ही जबरदस्त लग रहा था। इसकी डोरियां तो बहुत ही ज्यादा स्टाइलिश लग रही थी। दोनों पिलो कवर मैंने सेम इसी तरीके से स्टिच किए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। यहाँ तक वीडियो देखिए, लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मेरा ये यूनिक सा मेथड आपको कैसा लगा है, डोरियों का मेथड कैसा लगा है, ट्रायंगल्स बनाना आपको थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी, तब तक के लिए मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज।